परमात्मा हैं और सब में हैं, इस बात को समझाते हुए पूज्य स्वामी रामसुप दाशी कहते हैं, सनान करते समय, जब आप साबुन लगाकर रगड़ते हो, उस समय आपका स्वरूप कैसा दिखता है, बुरा दिखता है, बुरा दिखाई देने पर भी, मन में ऐसा नहीं रहता, कि मेरा स्वरूप बुरा है, मन में यह रहता है, कि यह रूप साबुन के कारण, उपर उपर से ऐसा दिखाई देता है, वास्तों में ऐसा है नहीं, ऐसे ही, कोई दुष्ट से दुष्ट वेक्ती दिखाई दे, तो मन में यह आना चाहिए, कि यह उप उपर उपर से ऐसा दिखाई देता है, भीतर से तो यह परमात्मा का अंश है, काले कपड़े पहनने से क्या मनुष्य काला हो जाता है, जैसा उसका स्वरूप है, वैसा ही रहता है, ऐसे ही दुष्टता और सजनता अंतह करण में रहती है, परमात्मा का जो अंश है, उसमें फर्क नहीं पड़ता, एक जीवन मुक्त है, भगवत प्रेमी है, सिद्ध महापुरुष है, और एक दुष्ट है, कसाई है, जीवों की हत्या करता है, चोरी करता है, डाका डालता है, तो उन दोनों में परमात्म तत्व एक ही है, उस तत्व में कोई फर्क नहीं है, जो परमात्म तत्व को चाहता है, वह उस तत्व की तरफ देखता है, व्यवहार में यथा योग्य बरताओ करते हुए भी, साधक की दृष्टी उस तत्व की तरफ ही रहनी चाहिए, उस तत्व की तरफ दृष्टी रखने वाले का नाम ही समदर्शी है व्यवहार में समता लाने वाले सब के साथ खाना पीना व्याह आदी करने वाले समवर्ती हैं समदर्शी नहीं समवर्ती नाम यमराज का है क्योंकि मोद सबकी समान होती है अतहा ग्यानी का नाम है समदर्शी और यमराज का नाम है समवर्ती ग्यानी समदर्शी क्यों है कि वह सब में समरूप परमात्मा को देखता है दुष्ट आदमी को देखकर अगर दुष्टता का भाव पैदा होता है तो वह समदर्शी नहीं है परमात्मतत्व का जिग ग्यासू नहीं है कम से कम उस समय तो नहीं है एक स्थूल दृष्टांत आता है एक वैरागी बाबा थे उनके पास सोनी की बनी हुई एक गणेश जी की और एक चूहे की मूर्ती थी बाबा जी को तीर्थों में जाना था वे दोनों मूर्तियों को सुनार के पास ले गए और क कहा कि उनको ले लो और इनकी कीमत दे दो जिनसे तीर्थ घूमाएं दोनों मूर्तियों का वजन बराबर था इसलिए सुनार ने दोनों की बराबर कीमत कर दी बाबा जी चड़ गए कि जितनी कीमत गणेश जी की उतनी ही कीमत चूहे की ऐसा कैसे हो सकता है चूहा तो सवारी है और गणेश जी उस पर सवार होने वाले है उसके मालिक है सुनार बोला कि बाबा जी हम गणेश जी और चूहे की कीमत नहीं करते हम तो सोने की कीमत करते हैं सुनार मूर्थियों को नहीं देखता, वह तो सोने को देखता है ऐसे ही परमात्म तत्व को चाहने वाला साधक प्राणियों को न देखकर उनमें रहने वाले परमात्म तत्व को देखता है परमात्मा सब के भीतर हैं, यह बहुत उचे दरजे की चीज़ है उतना न समझ सको तो इतना समझ लो कि सब परमात्मा के हैं यह सुगमता से इस समझ में आ जाएगा कि यह जितने प्राणी हैं सब परमात्मा के हैं परमात्मा के हैं तो ऐसे क्यों हो गए कि ज़्यादा लाड प्यार करने से बालक बिगड जाता है ये परमात्मा के लाडले वालक हैं इसलिए बिगड़े बिगडने पर भी हैं तो परमात्मा के ही अतहा उनको परमात्मा के समझ कर ही उनके साथ यथा योग्य बरताओ करना है जैसे हमारा कोई प्यारा से प्यारा भाई हो और उसको प्लेग हो जाए तो प्लेग से परहेज रखते हैं और भाई की सेवा करते हैं जिसकी सेवा करते हैं वह तो प्रिय है पर रोग अप्रिय है इसलिए खान पान में परहेज रखते हैं ऐसे ही किसी का स्वभाव बिगड जाए, तो यह बिमारी आई है, विकृती आई है, उसके साथ व्यवहार करने में जो फरक दिखता है, वह केवल उपर उपर का है, भीतर में तो उसके प्रती हितैशिता होनी चाहिए. भगवान सबके सुहरिद हैं, सुहरिदम सर्वभूता नाम, ऐसे ही संतों के लिए आया है, कि वे समपूर्ण प्राणियों के सुहरिद होते हैं, सुहरिदह सर्वदेही नाम. सोहरिध होने का मतलब क्या कि दूसरा क्या करता है कैसे करता है हमारा कहना मानता है कि नहीं मानता हमारे अनुकूल है कि प्रतिकूल इन बातों को न देख कर यह भाव रखना कि अपनी तरफ से उसका हित कैसे हो उसकी सेवा कैसे हो हाँ सेवा करने के प्रकार अलग-अलग होते हैं जैसे कोई चोर है, डाकू है उनकी मार पीट करना भी सेवा है तात पर यह है कि उनका सुधार हो जाए उनका हित हो जाए, उनका उधार हो जाए बच्चा, जब कहना नहीं मानता तो क्या आप उनको थपड नहीं लगाते उस समय क्या आपका उससे वैर होता है वास्तव में आपका अधिक स्नेह होता है तभी आप उसको थपड लगाते हैं भगवान भी ऐसा ही करते हैं जैसे बच्चे खेल रहे हैं और किसी माई का चित्त प्रसन हो जाए तो वह स्नेह वश सब बच्चों को एक-एक लड़ू दे देती है परंतु वे उद्धंडता करते हैं तो वह सब को थपड नहीं लगाती केवल अपने बालक को ही लगाती है ऐसे ही भगवान का विधान हमारे प्रतिकूल हो तो वह उनके अधिक स्नेह का अपने पन का द्योतक है दूसरे के साथ स्नेह रखते हुए बरताओ तो यथा योग्य अपने अधिकार के अनुसार करना चाहिए पर दोश नहीं देखना चाहिए किसी के दोश देखने का हमारा अधिकार नहीं है जैसे नाटक में एक मेघनाथ बन गया और एक लक्ष्मन बन गया दोनों एक ही कंपनी के हैं पर नाटक के समय कहते हैं अरे तेरे को मार दूँगा आजा मेरे सामने खत्म कर दूँगा वे अस्त्र-शस्त्र भी चलाते हैं परंथू भीतर से उनमें वेर है क्या नाटक के बाद वे एक साथ रहते हैं, खाते पीते हैं, क्यों? उनके हृदय में वैर है ही नहीं संतों के लिए कहा गया है, संतों की गतिराम दास, जग से लखी न जाए, बाहर तो संसार सा, भीतर उल्टा थाए बाहर से वे संसार का बरताओ करते हैं, पर भीतर से परमात्म तत्व को देखते हैं, भीतर से उनका किसी के साथ द्वेश नहीं होता, और सब के साथ मैत्री तथा करुना का भाव होता है अद्विष्टा सर्वभूता नाम मैत्रह करुना एवचा रदय से वे सब का हित चाहते हैं अब प्रश्न यह है कि हमारी दृष्टी सम कैसे हो एक तो आप में यह बात द्रड़ता से रहे कि मैं तो साधक हूँ, परमात्म तत्व का जिग्यासु हूँ और एक यह बात द्रड़ रहे कि सब में परमात्मा है सब में परमात्मा को कैसे देखें इस बात को थोड़ा ध्यान से सुने मनुष्य है, इसमें जो है पना है, सत्ता है वह कभी मिटती नहीं, वह बुरा हो या भला हो दुराचारी हो या सदाचारी हो उसमें जो है पना है, वह मिटेगा क्या, बढ़िया से बढ़िया चीजों में भी, वह है पना है, और कूडा करकट आदी में भी, वह है पना है, उन चीजों का रूप बदल जाता है, पर है पना नहीं बदलता, कूडा करकट को जला दो तो वह राख बन जाएगा उसका रूप दूसरा हो जाएगा पर उसकी सत्ता दूसरी नहीं हो जाएगी वह सत्ता परमात्मा की है उस सत्ता की तरफ द्रिष्टी रखो जो परिवर्तन होता है वह प्रकृती में होता है आपको संक्षेप से प्रकृती का स्वरूप बताएं तो एक वस्तू और एक क्रिया ये दो प्रकृती हैं वस्तू भी बदलती रहती है और क्रिया भी बदलती रहती है यह बदलना प्रकृती का है आप प्रकृती के जिग्यासू नहीं है परमात्मा की जिग्यासु हैं अतह बदलने वाले को न देखकर रहने वाले हैपन को देखो संसार है मनुष्य है पशु है पक्षी है यह जीवित है यह मुर्दा है इसमें तो फर्क है पर है में क्या फर्क पड़ा नफा हो गया नुकसान हो गया बेटे का जन्म हुआ पोते का जन्म हुआ बेटा मर गया तो नफा नुकसान में जन्मने मरने में फर्क है पर दोनों के ज्ञान में क्या फर्क पड़ा ना उस वस्तु की सत्ता में फर्क पड़ा और न आपके ज्ञान में फर्क पड़ा व्यवहार तो स्वांग के अनुसार ही होगा हम साधू हैं तो साधू की तरह स्वांग करेंगे ग्रिहस्थ हैं तो ग्रिहस्थ की तरह स्वांग करेंगे सामने जो व्यक्ति है परिस्थिती है उसको लेकर बरताओ करना है सत्य रूप से, ग्यान रूप से और आनंद रूप से सब में परमात्मा ही परिपून है एक कालपनिक सत्ता होती है और एक वास्तविक सत्ता होती है पैदा होने के बाद होने वाली सत्ता कालपनिक है और पैदा न होने वाली अर्थात नित्य रहने वाली सत्ता वास्तविक है जैसे बालक पैदा हुआ तो पैदा होने के बाद बालक है ऐसा दिखाई देता है पैदा होने से पहले वह बालक नहीं था बालक होने के बाद फिर वह जवान हो जाता है इस प्रकार यह है बदलने वाली कालपनिक सत्ता प्रकृति की है मूल में परमात्मतत्व की वास्तविक सत्ता है जो कभी बदलने वाली नहीं है परमात्मतत्व का जिग्यासू उस न बदलने वाली सत्ता को देखता है और संसारी आदमी बदलने वाली सत्ता को देखता है एक की दृष्टी पारमार्थिक है और एक की दृष्टी संसारिक है जैसे स्थूल दृष्टी से मा, बहन और स्त्री एक समान ही दिखाई देती है पर भाव दृष्टी से देखें तो मा बहन और स्त्री तीनों अलग-अलग दिखाई देती है बाहर की स्थूल दृष्टी तो पशू की दृष्टी है मनुष्य की दृष्टी नहीं साधक की दृष्टी तत्व पर रहती है इसलिए वह सब जगह एक परमात्मा को ही देखता है यो माम पश्यति सर्वत्र सर्वं चमई पश्यति तस्याहमन प्रणश्यामे सचमेन प्रणश्यति अर्थात जो सब में मेरे को देखता है और सब को मेरे में देखता है उसके लिए मैं अद्रिश्य नहीं होता और वह मेरे लिए अद्रिश्य नहीं होता एक बच्चे ने मा से कहा कि मा मुझे गुड चाहिए मा ने कहा कि गुआर ले जा और बदले में बनिय के यहां से गुड ले आ बच्चा घर से गुआर ले गया और बनिये से बोला कि मुझे गुड चाहिए बनिये ने तोल कर गवार ले लिया और गुड तोल कर दे दिया बच्चा सोचने लगा कि बनिया कितना मूर्ख है गवार जैसी चीज पश्वों के खाने की है मनुश्य के काम की नहीं है उसके बदले में यह है मेरे को गुड देता है इस तरहे गवार और गुड पर दृष्टी रहने के कारण बच्चे को बनिया मूर्ख दिखाई देता है परन्तु बनिये की दृष्टी पैसों पर है कि गवार कितने पैसों का है और गुड कितने पैसों का है बनियां दो तरह से पैसे कमाता है माल लेता है तो सस्ता लेता है और बेचता है तो महंगा बेचता है अताप उसने गवार में नफा अलग किया और गुड में नफा अलग किया बनिये को गवार और गुड से क्या मतलब है उसको तो पैसा पैदा करना है ऐसे ही साधक की दृष्टी परमात्म तत्व पर होती है सब में जो परमात्मा है उसी को प्राप्त करना है संसार से क्या मतलब साधक को व्यवहार तो यथा योग्य करना है परमहत्व परमात्म तत्व को ही देना है व्यवहार को नहीं व्यवहार में किसी ने आदर कर दिया तो क्या हो गया, किसी ने निरादर कर दिया तो क्या हो गया, आदर करने वाला तो हमारा पुन्यक्षीन करता है, और निरादर करने वाला हमारा पाप नश्ट करता है, हमारा लाभ किसमे है, पाप रखने में किनिश्ट करने में जो हमें दुख देता है अपमान करता है निंदा करता है तिरसकार करता है वह हमारे पापों का नाश करता है जो हमारा आदर सतकार करता है वाह वाह करता है वह हमारे पुर्ण्यों का नाश करता है हम पापों का नाश करने का उद्योग करते हैं पर निरादर करने वाला हमारे पापों का नाश स्वतह ही कर रहा है यह उसकी कितनी कृपा है उसका हमारे पर कृपा करने का आशय नहीं है पर वह क्रिया तो हमारे लाब की ही कर रहा है वह हमारा हिताईशी नहीं है ये ठीक ही होगा, बेठीक हो ही नहीं सकता। एक मारमिक बात है कि साधन के लिए कोई परिस्थिती अनिष्टकारी होती ही नहीं। संसार का जितना व्यवहार है, वह सब का सब साधन सामक्री है। सुखदाई, दुखदाई, अनुकूल, प्रतिकूल जो कुछ सामने आता है, वह सब साधन सामक्री है। अच्छा और मंदा होता है, राग और द्वेश होता है, तो हम जागरत कहां रहे। अतहा मैं साधक हूँ और मेरे साध्य परमात्मा है, इसकी जागरिती रखते हुए साध्य की प्राप्ती के लिए यथा योग्य बर्ताओ करना है। एक साधक ने प्रश्न किया कि स्वामे जी सबकुछ भगवान ही है, ऐसा अनुभाव करने का साध्य क्या है, किस तरह इसकी सिध्धी होती है। स्वामे जी ने कहा, अगर आप वासु देवह सर्वम का अनुभाव करना चाहते हैं, तो बड़ी द्रड़ता से इस बात को मान लें, कि जिस शरीर को हम अपना मानते हैं, वह हमें संसार से मिला है, और छूट जाएगा, अतहा, वह मेरा नहीं है, प्रत्यक्ष बात है, कि श भी प्रतिक्षन मुझसे अलग हो रहा है, जितने उम्र बीद गई, उतना तो शरीर हमसे अलग हो गया, अब बाकी कितना रहा है, इसका पता नहीं, कर्मयोग की दृष्टी से, शरीर संसार का है, ग्यानयोग की दृष्टी से, प्रकृती का है, और भक्तियोग की परमात्मा का है, शरीर को किसी का भी माने, पर यह मेरा नहीं है, यह सर्वसिद्धान्त है, जो वस्तु मिली हुई है, और बिछुड जाएगी, वह अपनी कैसे हुई, शरीर मिला हुआ है, बिछुड जाएगा, और निरंतर बिछुड रहा है, यह तीनो बातें, संदेह र संसार की सेवा में लगा दें, और शरीर मनाणी से किसी का भी बुरा न चाहें, तो वासु देवह सर्वम का अनुभाव हो जाएगा, हमें वही सेवा करनी है, जिसको करने की हमारे अंदर सामर्थ्य है, और सेवा लेने वाला हमारे से ण्याय यक्त सेवा चाहता है, जो हमारे से अन्याय युक्त शास्त्र विरुद्ध सेवा चाहता है, उसको नहीं करना है, हम वासुदेवा सर्वम कानुभव करना चाहते हैं, तो अन्याय युक्त काम हम नहीं करें, और न्याय युक्त काम भी उतना करें, जितनी हमारी शक्ती है एक बड़ी मारमिक बात है कि भला करने की अपेक्षा बुरा न करना बुराई का त्याग करना बहुत उची साधना है भलाई करने में जोर आता है पर बुराई न करने में कोई जोर नहीं आता बुराई न करने से दो बाते होंगी केवल भलाई करेंगे अथवा कुछ भी नहीं करेंगे कुछ भी नहीं करने से परमात्मा में स्वतह स्थिती होती है क्योंकि कुछ करने से ही संसार में स्थिती होती है भलाई करने से अभिमान आ सकता है पर बुराई न करने से अभिमान आता ही नहीं इसलिए बुराई का त्याग करें और न बुरा करें न बुरा सोचें न बुरा कहें भागवत में वासुदेवह सर्वम का साधन बताया है विस्रिज्य स्मयमानान स्वान द्रिशम विरिडाम जवदै हिकीम प्रणमे दंडवद भूमा वास्च आश्वस चांडाल गोखरम अर्थात हंसी उडाने वाले अपने लोगों को और अपने शरीर की द्रिश्टी को भी लेकर जो लज्जा आती है उसको छोड़कर अर्थात उसकी परवाह न करके कुत्ते, चांडाल, गो एवं गधे को भी प्रिथवी पर लंबा गिर कर भगवद बुद्धी से साश्टांग प्रणाम करें जो भी प्रानी सामने आए उसको साश्टांग प्रणाम करें शरीर की लज्जा आती हो तो उसको छोड़ दें और लोग हसी उड़ाते हो तो उसकी परवाह मत करें क्योंकि हमें उससे क्या मतलब? हमें तो वासुदेवा सर्वम सिद्ध करना है दिड़ निश्चय हो जाएगा तो ऐसा करने में कठिंता नहीं होगी अगर कठिंता लगती हो तो मन से ही दंडवत प्रणाम कर लें ऐसा कोई प्राणी न छूटे जिसको नमस्कार न किया हो किसी भिवर्ण आश्रम जाती धर्म संप्रदाई का मनुष्य हो वह भगवान ही है इसमें चार बाते हैं पहली इन प्राणियों के भीतर भगवान है दूसरी ये भगवान के भीतर है तीसरी ये भगवान के हैं और चोथी ये भगवान ही है चारों में से जो सुगम लगे वह मान ले ये भगवान के हैं ऐसा मानना सबसे सरल है सुगम है अतह ऐसा मान लें कि ये भगवान के हैं भगवान को प्यारे हैं इसलिए हम इनको प्रणाम करते हैं ऐसा करने का परिणाम क्या होगा? यह भगवान बताते हैं कि जब भक्त का संपूर्ण स्त्री पुरुशों में निरंतर मेरा ही भाव हो जाता है अर्थात उनमें मुझे ही देखता है तब शीग्र ही उसके चित्त से इर्शा, दोश दृष्टी, तिरसकार आदी दोश, अहंकार सहित सर्वथा दूर हो जाते हैं इसलिए मनुश्य मात्र में भगवान का भाव रखें कहीं भाव न हो सके तो मन से माफी मांग लें किसी को कहने की बताने की जरूरत नहीं शरीर मन वानी से संसार की सेवा करनी है और संसार भगवान का विराट रूप है अतह भगवान के ही शरीर मन वानी से भगवान की ही सेवा करनी है फिर वासुदेवा सर्वम सिद्ध हो जाएगा क्योंकि यह कोई नया निर्मान नहीं है अपी तू पहले से ही है इसके लिए विद्या अध्येन धन संपत्ति बल अधिष्ठान आदी की जरूरत नहीं है इसको प्रतीक विक्ति कर सकता है संतों ने कहा है हाथ काम मुखराम है हिर्दे साची प्रीद दरिया ग्रिहस्थी साध की या ही उत्तमरीद हाथ से काम करते रहे और मुख से राम राम करते रहे इसके साथ ही भगवान से बार बार कहते रहें कि हेनात मैं आपको भूलू नहीं किसी को बुरा मत माने किसी को बुरा मान लिया तो समझें कि हमारा व्रत भंग हो गया है अतह उसको प्रत्यक्ष अत्वा मन से नमस्कार करके क्षमा मांग ले फिर भगवान से प्रार्थना करें कि हे नात मैं भूलू नहीं हे प्रभो मेरा यह साधन सिद्ध हो जाए एक साधू थे उनको सत्संग में कोई अच्छी बात लगती तो भगवान से कह देते कि महराज यह बात आप अपने खजाने में जमा कर लो अगर मैं भूल जाओ तो मुझे याद दिला देना भगवान के समान कोई मालिक नहीं कोई नोकर नहीं कोई मित्र नहीं अचानक बैठे बैठे भगवान की याद आ जाए तो यह समझकर बड़े खुश हो जाना चाहिए कि भगवान मुझे याद कर रहे है भगवान ने मेरे उपर बड़ी कृपा कर दी मैं तो भूल गया था पर भगवान ने याद कर लिया जिससे मेरे को भगवान याद आ गए इस प्रकार भगवान की कृपा का आश्वय लेने पर वासु देवह सर्वम का साधन सुगम हो जाएगा क्योंकि सबकुछ भगवान ही है यहे बात कृपा से ही समझ में आती है अपनी बुद्धिमानी से अपने उद्धियोग से नहीं उद्धियोग करने से तो कर्तरित्वाता है जो इसके अनुभव में बाधग है आज तक जितने भी महात्मा हुए है वे भगवत कृपा से ही जीवन मुक्त तत्वग्य और भगवत प्रेमी हुए है अपने उद्धियोग से नहीं इसलिए साधक को उद्धियोग का आश्रय न लेकर भगवत कृपा का ही आश्रय लेना चाहिए शरीर इंद्रियों की सार्थकता के लिए उद्धियोग करना चाहिए पर परमात्म तत्व उद्धियोग साध्य नहीं है इसलिए सब में भगवान को देखने का सब में परमात्मा को देखने का एक ही उपाय है कि हम किसी से राग द्वेश न करें सब में समदृष्टी रखें यही उपाय है इस प्रकार सत्संग का यह भाग संपूनता को प्राप्त होता है शेश अगले अंक में झाल झाल